नमस्कार, आप देख रहे हैं POLICEWala Web News और मैं हूं आपके साथ कंचन।
सरवाड़ में भगवान देव नारायण मंदिर ताजपुरा में श्री विष्णु महायज्ञ का वैदिक मंत्रोच्चार के साथ 21 कुंडात्मक यज्ञ में बयासी जोड़ों ने हवन में आहुतियां देकर विश्व के कल्याण को लेकर प्रार्थना की। यज्ञशाला में सभी देवी देवताओं के आह्वान करते हुए पूजा अर्चना की गई। उसके बाद यज्ञाचार्य धर्मराज शास्त्री द्वारा 10 देवपाल देवताओं का पूजन करवाया गया। कुंडाचार्य पंडित राम प्रसाद तिवारी ने यज्ञशाला में मंडप की पूजा करवाई। इस दौरान तोरण द्वार सहित 10 दिशाओं और नवग्रह देवता का पूजन किया गया। 25 पंडितों द्वारा वैदिक मंत्रोच्चार के साथ कुंड पूजा के बाद अग्नि प्रवेश करवाया गया। तत्पश्चात सभी देवी देवताओं को आह्वान करते हुए हवन में आहुतियां दी गईं। इससे पहले यज्ञ में बैठे सभी जोड़ों को गौमूत्र पंचगव्य से शुद्ध करते हुए यज्ञ स्थल में प्रवेश कराया गया। यज्ञ में बैठने वाले सभी लोगों को श्री श्री 108 लक्ष्मण दास महाराज द्वारा गले में जनेऊ और कंठी धारण करवाई गई। तत्पश्चात हवन में बैठे सभी लोगों ने गुरु पूजन कर आशीर्वाद लिया। यज्ञ में बैठे सभी जोड़ों ने यज्ञ स्थल की परिक्रमा करते हुए भगवान देवनारायण मंदिर में पूजा अर्चना की और अमन चैन भाईचारे खुशहाली की प्रार्थना की। प्रारंभ में प्रधान कुंड पर बैठने के लिए बोली लगाई गई। इक्कीस सौ रुपये से बोली लगाई गई, जिसमें सर्वाधिक बोली एक लाख एक रुपये तक बोली लगाई गई। इस दौरान यज्ञाचार्य धर्मराज शास्त्री ने महायुद्ध, कोरोना महामारी, वर्तमान समस्याओं के निराकरण और विश्व शांति की कामना से महामंत्र की विशेष आहुति यज्ञ भगवान को समर्पित की। श्री विष्णु महायज्ञ ताजपुरा में श्रीमद् भागवत कथा का भी आयोजन हो रहा है, जिसमें वृंदावन से आई हुई प्रख्यात कथावाचक देवी सृष्टि सारस्वत श्रीमद् भागवत कथा सुना रही हैं, जिसे सुनने के लिए आसपास के गांवों से हजारों की संख्या में लोग उमड़ रहे हैं। वहीं रात्रि में मथुरा वृंदावन से आई हुई प्रसिद्ध कलाकारों की टीम द्वारा रासलीला का मंचन किया जा रहा है, जिसे देखने के लिए जन सैलाब उमड़ रहा है, जिसको नियंत्रित करने के लिए सरवाड़ पुलिस थाने का जाब्ता तैनात है।